नमस्कार दोस्तों तो उत्राकंड लोक से बायोग ने फिर से एक नए भरती लिकाल दी है आपके सामने और ये भरती है पसुत चीकितसा दिकारी ग्रेट्ट तूकी इस भरती के क्या-क्या नियम हैं क्या-क्या क्वालिफिकेशन करोगी क्या इसमें greater पे होगा और इस भरती से संब्दी संपूर्ण डिटेल इस एक वीडियो में मैं देने का प्रयास करूँगा तो आप यदि वास्ताव में इस भरती से लाभनवित होना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखेगा आए शुरुबात करते हैं देखे वरती का विग्यापन प्रकाशन हुआ है 12 अक्टूबर 2023 को दो नौमबर 2023 तके हाँ पर आप आवेदन कर सकेंगे लास्ट जेट है दो नौमबर 2023 सुल्क जमा करने की अंदिम्तिती भी है इस सीधी भरती के लिए यहाँ पर आवेदन मांगे गए हैं कुल पदों की बात कर लेते हैं 91 पद हैं जो बड़िया घड़ भी सकते हैं आगे इसमें अनारक्षत की बात करते हैं तो 44 कुल पद है उनमें से 14 पद उतराखंड महिला के हैं दो उतराखंड प्रभावीत या अनुसची जाती के 30 पद हैं जिसमें से 3 महिलाओं के हैं ऐसे ही अनुसची जणजाती के 2 पद है और पाँच पद यहां पे कुल मिला करके दिव्यांगों के हैं और तीन पद हैं पूरो सैनिकों के, आईए बात कर लेते हैं, टोटल पदों की बात करें, एक और नवे पद हैं जिनमें से 17 पद महिलाओं के हैं, और एक पद यहां पे उदंता संगनाम सैनानी आश्रित का, बात कर लेते हैं इसमें वेतन वान की बात करेंगे तो लेवल 10 का यहां पर वेतन पर्थी निवारे सक्षिक अर्षता की बात करते हैं तो इसमें वो लोग आविदन कर पाएंगे जिननों तो ने विदिद्वारा स्थापित्स भारतिय पशूचीकित्सा परिषद से मानेता प्राप्त किसी भी कि इनुवर्थ से पशूचीकित्सा में इस नात्र कि उपादी प्राप्त की है और पशपैंड BVSC शूच चौण होने अलगula कोर्सें तो यह रहां पे परिसद में रिस्टर्ड हो एसे लोग इस पद में आवेदन कर पाएंगे अगर बाकी बाते समान रहती हैं तो परसुचिकित्सा में जिन्हों ने इस नातक उतर की उपादी प्राप्ट किया है डिप्लोमा किया है यहां ने कोई उच्छा रहता भी हांसिल किये साथ में तो अगर माक्स बराबर हो जाते हैं तो कैंडिडेट्स के तो इसके अलावा हम बात करेंगे आयू की तो 21-42 वर्स यहां पर रहेगी गणना होगी आयू की एक जुलाई 2023 को तो आप इसके अनुसार देख सकते हैं अब यर्थी का जन्म अगर एक जुलाई 2002 के बाद हुआ है त जुदन दसंग्राम सेनानी आश्रीतों के लिए यहां पर पांच वर्स की आयू में छुट दी गई है पूरू सेनिकों को सेना में उन्होंने सेवा की है उसकी आयू को माइनस कर लिया जाएगा और उससे तीन सार एक्स्टा तक उनको छुट दी जाएगी आविदन आउन सारिक दिव्यांग को 22 रुपे 30 मैसा और आज की एक रहों में जो निवासरत अनाथ बच्चे उन्हें को इशुल के यहां पर देयर नहीं होगा यहां पर पहले लिखित परिक्षा कराई जाएगी वस्तोनिष्ट प्रकार की अब इसके लिए स्लेवस की बात कर लेते हैं तो क 700 अंकों के टुप मिलाके 2 घंटे का फेपर होगा दुस्रा पैपर 5 प्रसुन चिके सा और और परिक्षा की ओगी और बात कर लेते हैं तो जो पहला पेपर इसमें सामन्य अध्यार हिंदी इसका पाठेक्रम भी यहां पर दिया गया है तो क्या-क्या चीज़ें इसमें आएगी आप इसको देख सकते हैं अगर आप चाहेंगे कि इसके ओपर डिटेल ने वीडियो बनाए है तो मैं इसके ओपर भ इसमें आविदन करेंगे वह इस पाठेक्रम के अनुसार अपनी तयारी कर सकते हैं और जो आपको डॉक्यमेंटेशन करना होता है किस तरीके के सर्टिफिकेट्स आपके होने चाहिए यह आपको यहां पर दिखाए जा रहे हैं आप साब अपने डॉक्यमेंट्स को त्यार क करेंगे कितना मिनिम्म क्वालिफाइंग मार्क्स होता है वह सारी जानकारी विगवति में आपको दी गई है तो इस तरीके की सारे डिटेल्स यहां पर फुलक दें तो कोई भी डाउट कोई भी प्रशनेशन आपके मन में हो जरूर कमेंट किजेगा और आपको अगर डाउट आपको इस भरती के संबंद में लगता है तो जो भी जानकारी आप चाहते हैं कमेंट बॉक्स में आप फूर सकते हैं उसके पर हम वीडियो बना करके भी आपके शंका का समाधान करने का प्रयास करेंगे तो ऐसे ही महतपूंड वीडियो हम सभी बरतियों के उपर ला करो मेंश हम जकारी का।